हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। Defence Update BHARAT पर आपका स्वागत है। So friends, Indian naval forces के तरफ से एक बहुत ही बड़ी खबर आ रहा है। जी हाँ, भारतीय नौसेना इंडियन आर्म फोर्सेस का एयरफोर्स रिक्वायर्ड टेंडर में Indian Air Force को शामिल करना चाहता है। मतलब, मतलब एयरफोर्सेस और नावल फोर्सेस के तरफ से ये aircraft रिक्वायर्ड टेंडर को दोनों साथ लेके आगे बढ़ेंगे। जैसे कि इंडियन नावल फोर्सेस अपने 114 फाइटर aircraft के लिए वायुसेना निविदा के साथ मल्टी रोल बेस्ड aircraft खरीदने के लिए अपने प्रपोजल संयोजित कर सकता है, क्योंकि यह विचार है कि खरीद जाने वाले aircraft की संख्या में कटौती के निर्णय के बाद DRDO ने ये aircraft के स्वदेशी विकास का प्रस्ताव दिया है, जो कि TDBF मतलब twin engine deck based fighter aircraft और आम का है। मतलब अभी हमारे नावल फोर्सेस का जो 57 carrier deck based aircraft require था उसे अभी कम कर दिया गया है, मतलब 36 पे पहुंचा दिया गया है, क्योंकि ये बजट कमी के कारण किया गया है, ऐसा कहा जा रहा है। वर्तमान में इंडियन नावल फोर्सेस के INS Vikramaditya aircraft carrier से MiG-29K variant deck based aircraft को ऑपरेट किया जा रहा है और हमारे second indigenous aircraft carrier INS Vikrant पूरी तरीके से ऑपरेशनल होने के बाद भी हम ये MiG-29K variant deck based aircraft को ये aircraft पर इस्तेमाल करेंगे। मतलब 2022 तक हमारे INS Vikrant fully operational हो जाएगा, जो बहुत ही कम टाइम है। उसके अंदर हम कोई नया aircraft खरीद नहीं सकते हैं या इतनी जल्दी भी खुद TDBF को रेडी नहीं कर सकते हैं। नौसेना के प्रमुख Admiral Karambir Singh ने Indian Air Force के साथ ये बात पिछले हफ्ते में कहा है कि सो फ्रेंड्स, इसी तरह लेटेस्ट Defence Update देखने के लिए Defence Update BHARAT को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, ऑल पर प्रेस कीजिए। नौसेना के प्रमुख Admiral Karambir Singh ने Indian Air Force के साथ ये बात पिछले हफ्ते में कहा कि आगे MiG-29K variant को रिप्लेस करने के लिए हम multi-role carrier-borne aircraft को लेकर इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए एक मामला उठाए हैं, जो कि हम मतलब Indian Air Forces और इंडियन नावल फोर्सेस इसे आगे ले जाने के लिए कोशिश कर रही हैं। और साफ-साफ इंडियन नावल फोर्सेस के तरफ से यह कहा गया कि हम ये जॉइंटली प्रस्ताव को लेकर Indian Air Force से संपर्क किए हैं और हम उनकी प्रतिक्रिया को इंतजार किए हुए हैं। इंडियन नावल फोर्सेस की लड़ाकू खरीद योजनाओं पर Admiral Karambir Singh ने कहा कि न्यू डेवलप के तहत twin engine carrier based deck fighter का रिक्वायरमेंट था, जो हाल ही में एडीए और DRDO की तरफ से पेश किया गया था और ये दोनों डेवलपर की तरफ से इंडियन आर्म फोर्सेस को इंडियन आर्म फोर्सेस के फ्यूचर aircraft रिक्वायर्ड के लिए ये स्वदेशी aircraft को लेकर जोर दे रखी है। हालांकि हमारे नावल फोर्सेस चीफ के तरफ से ये कहा जा रहा है कि मेरा आशा ये है कि 2030 तक TDBF मतलब twin engine deck based fighter aircraft Indian arm forces को पूरी तरीके से समर्पित किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रिपोर्ट में एक नया रिपोर्ट सामने आया कि हमारे नावल फोर्सेस की तरफ से अभी जो 57 aircraft रिक्वायर्ड था इसे कम कर दिया गया है, मतलब अभी, अभी 36 aircraft को हमारे नावल फोर्सेस में शामिल किया जाएगा। जी हाँ, लेकिन ये रिपोर्ट अभी पूरी तरीके से फाइनल नहीं है, बस अब ये रिक्वायर्ड के अंतिम निर्णय का इंतजार है। तो फ्रेंड्स, ये था टॉपिक। आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको जरूर अच्छा लगा होगा। तो बड़ा थम्स अप दीजिए, Defence Update BHARAT को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।